तुम्हारा पॉन यहाँ है और ये गेम है, ठीक है। अभी इसको बार छोड़ दो, तुम बार पे मत ध्यान दो क्योंकि बार वाइट टू मूव पे है तो हर मूव पे वाइट टू मूव ही रहेगा, वो फकॉल दिखाएगा फिर कुछ। ओके, अब मान लो ऐसी पोजीशन है, ऐसे में अक्सर क्या होता है हम कैलकुलेट नहीं कर पाते क्या है, ड्रॉ है, ड्रॉ ही होता है, क्या होता है। तो इसमें कॉन्सेप्ट आता है, उसको बोलते हैं ऑपोजिशन। तो the concept of opposition is, जो किंग है उसके आगे ये तीन स्क्वायर है ना, अगर उसका किंग इधर है और तुम्हारा किंग आ जाए उसके सामने, एकदम सामने, तो अब उसकी बारी है, तो वो या तो इधर या तो इधर उसको जाना ही पड़ेगा, राइट, या तो पीछे जाएगा या तो यहाँ जाएगा। तो मान लो, मान मान लो यहाँ पे, यहाँ पे एक पॉन है जो तुम्हें चाहिए, जो तुम्हें चाहिए, ठीक है, और तुम्हारी बारी है, तुमने खेला ये और तुम आ चुके हो किंग के एक स्टेप आगे, उसको बोलते हैं ऑपोजिशन। फॉरवर्ड से तुमने ऑपोजिशन लिए। अब अगर किंग यहाँ जाता है तो तुम यहाँ से अंदर घुस सकते हो, और अगर किंग यहाँ जाता है तो तुम यहाँ से घुस सकते हो अंदर। लेकिन अगर उसके पास ऑपोजिशन है, मतलब अगर सोचो कि तुमने ये खेला और उसने ये खेल दिया, अब चाहे दुनिया की कोई भी ताकत हो जाए, चाहे बॉबी फिशर भी क्यों ना हो तुम्हारे सामने, now the king can not go inside. Why? Because now if the king moves here, black उसको आने नहीं देगा, ब्लैक उसका ऑपोजिशन लेके रखेगा, हमेशा के लिए ऑपोजिशन रखेगा अपने पास, समझ रहे हो? ये देखो ऐसे, वो अंदर, तुम कहाँ से आओगे अंदर, तुम यहाँ जाओगे तो वो यहाँ आएगा, तुम पीछे जाओगे तो वो आगे आएगा, ऑपोजिशन रखेगा वो, तुम यहाँ जाओगे तो भी वो ऑपोजिशन रखेगा, तो अब तुम उसको एंटर कभी कर ही नहीं पाओगे। तो जिसके पास ऑपोजिशन होती है वो बहनचोद घुस सकता है कोने से फ्लैंक वैंक करके, ठीक है। अब इसका हमें बहुत यूज आता है कई बार इन दी एंड गेम्स। अभी हम लोग एक, मैं तुम लोग को एक चीज दिखाता हूँ। हाँ ये देखो, अभी जैसे ये ऑपोजिशन का एक पजल है भाई, बहुत कूल है ये पजल, इससे तुम्हें क्लियर ही हो जाएगा वो कॉन्सेप्ट। अभी जैसे हम लोग व्हाइट है, ठीक है, हमको खेलना है, तो बताओ चैट यहाँ पे बेस्ट मूव क्या होगा व्हाइट के लिए। जो अभी मैंने सिखाया बस वही याद रखो और कुछ याद नहीं रखो, बस सिंपल याद रखो ऑपोजिशन। बताओ, ऑब्वियस मूव है, that's right, king C five. तुम ऑपोजिशन ले लो, अब वो यहाँ गया तो तुम्हें क्या करना है, तुम्हें घुसना है अंदर से। अगर वो, अगर वो इस, इसकी जगह अगर वो यहाँ जाता तुम यहाँ से घुसते, अब वो यहाँ गया तो तुम यहाँ से घुसोगे। And now there is no way he is stopping your pawn from promoting, समझ रहे हो? ठीक है, let's go with the next one. ये हमने कर ली सॉल्व, क्वीन बन गई। ओके नेक्स्ट बताओ भाई, अब व्हाइट की बारी है, अब उसके पास पॉन है, अब उसके पास पॉन है, लेकिन ऑपोजिशन इतना क्रेजी कॉन्सेप्ट है कि डजेंट मैटर।
तुम उसको अंदर आने नहीं दोगे, तुम ऑपोजिशन उसको दोगे नहीं। देखो अब तुम उसको ऑपोजिशन दोगे ही नहीं, उसने ये किया। अब बताओ, अब आया तुम्हारी क्रेजी मोमेंट आया तुम्हें टेस्ट करने का, क्योंकि अब उसने पॉन चलाया। अब तुम ऐसा क्या खेलोगे कि तुम्हारे पास उसके बाद ऑपोजिशन रहे, तुम समझ रहे हो? अब तुम्हें वो सोचना है। अब अगर तुम फॉर एग्जाम्पल यहां खेलोगे तो वो यहां से घुस जाएगा, तो यहां तो हम नहीं खेल रहे। हम ऐसे कहां जाएं कि वो अगले में जो भी खेले हमके पास, हमारे पास ऑपोजिशन आ जाए। समझ रहे हो तुम? बताओ भाई। किंग ई टू क्या रीजन था? King E two, okay, king E two वो आ गया है, ठीक है। किंग ई टू की जगह और भी क्या कर सकते थे हम? हम probably we could have also done this, could we? No, why? Because then he is entering this, he is entering with the pawn. So let's say we went king E two, कहां गया? We went king E two. Now he came here. Now, now is a very very important point. If you come king d1, if you come king d1, he gets the opposition. So where will you go? You will go king E1, ताकि किंग E1 में अगर वो आए किंग D3 तो तुम ऑपोजिशन ले लो वापस। किंग D1 में दिक्कत है कि उसके पास ऑपोजिशन आ गई है, अब तुम हिलोगे, अब तुम्हें हिलना ही पड़ेगा कहीं पे, तो फिर वो अंदर आ जाएगा तुम्हारे। तो you keep the opposition, you keep, you go to a square where in the next turn you will have the opposition, ठीक है। ये हो गया, ये एग्जांपल लो अभी, चलो। This is another beautiful example, white to move and win the game, white to move and win the game. मैं तुम्हें दिखाता हूं अभी, ठीक है। सिंपल है, एंड गेम आई है, ऑपोजिशन ले लो, ऑपोजिशन ले ली, चलो ऑपोजिशन रख के रखो, बना के रखो ऑपोजिशन, बना के रखो ऑपोजिशन, बना के रखो ऑपोजिशन, बना के रखो ऑपोजिशन। एंड अब तुम बहनचोद किससे लोगे? अब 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 क्रेजी सवाल है, किससे लोगे ये? क्यों क्रेजी सवाल है? क्योंकि एक से तुम लोगे तो तुम्हारे पास ऑपोजिशन रहेगी, एक से लोगे तो नहीं रहेगी ब्रो। फॉर एग्जाम्पल तुम अगर इससे लेते हो तो उसके बाद ऑपोजिशन आ गई, चुत गए तुम, तुम इसलिए इससे लोगे, ऑपोजिशन तुम्हारे पास ही है, समझ रहे हो? That is the beauty. यहां करोगे ऑपोजिशन उसके पास आ गई, फक हो गया, ड्रॉ हो गया। You don't have to give him the opposition. अच्छा इस मूव में, इस चाल में बताओ क्या खेलोगे तुम? Simple move, king B four, रखो ऑपोजिशन अपने पास, वो गया, करो फ्लैंक उसको, रखो ऑपोजिशन, वो गया, करो फ्लैंक उसको, and then you can, you can, you can, you can start pushing these pawns. Can you now? Yeah, रखो ऑपोजिशन, घुसाओ अंदर, बढ़ाओ पॉन, बढ़ाओ pawn, and you win the game. Okay, let's go with the next one. ओ ये तो स्टेलमेट हो गई बहन, सॉरी सॉरी, थोड़ा तो ध्यान रखो ना, स्टेलमेट भी ना हो गया यहाँ से देखो।
बेटे ओ बेटे मौज कर दी। हाँ मौज कर दी वाह बेटे।